हेलो वे शुटल्स तो आज की शुड़ियों सीखने वाले एक कॉल्परेट अकाउंट का चैप्टर नंबर थ्री इसका नाम है बैंक अकाउंट ये चैप्टर का फ्रस वीडियो होने आला है चैप्टर की ट्रोश से डीटल देदू ये चैप्टर एक्जाम में 14 मार्क का पू समसा से 7-7 मारक के तो आज में क्या करने वाला हूँ आज आपको 7 मारक के जो टॉपिक आते हैं एक्जाम में जो कंपल सरी आगा आपको उसमें से एक टॉपिक एक्स्पें करने वाला हूँ जो टॉपिक में लेने वाला हूँ उसका नाम है रिपेट और बिल्स ये टॉपिक एक्जाम में पूछा जिदा 7 मारका उसके लिए आपको यहां पर जनरल NTS दी गए यह जनरल NTS लिए पूछी जाथी एक्जाम में आपको प्रेटिस करना हो तो आप इलिस्ट्रेशन नमबर 7, 8, 9 यह तीन इलिस्ट्रेशन आप प्रेटिस कर लीजिगा आपको दीख रहा होगा यहां पर 14 मारका सम्स आपको दीख रहा होगा यह है आप देख रहे हैं 14 मारका सम्स उसके और में चेक आट कीजिए यह जो दिया गया है कोशन नमर 2 उसके और में पूछा गया है उसके बाद सैकेंड कोश्यन भी पूछा गया है इसे दो समस ट्रेटिकल पूछी आते और में तो आज में एक टॉपिक लेना है उसका नाम है डिसकाउटें बिल तो अलबेड देखी यह एक्जाम में यह फॉटी मरका के और में सेवन मार का यह समस पूछाए गया, तो देखिए यह समस कैसे सौल होता है, अलेडी हमको लास्ट लाइम में लिखा गया, हमको और लिक क्या मंगा गया, जनरल एंट्री मंगा गया, और यह टॉपिक है रिबेट ओन बिल डिस्काउट का, तो वीडियो को पहले से लाइक होगा in advance, उसकी आपको calculation सबसे पहले करने रहे, तो देखिए ओलेडी समस के अंदर, यह मैंने tough sums लिया हुआ है, इसके अंदर पहले से, यहाँ पर हमको देख रहे हो, sums में 1, 2, 3, 4, 4 बिल्स दीगी, बिल्स की amount किनी दीए, 4 दीए, 1 बियो सकती, 2 बियो सकती, मैंने tough sums लिय कि closing date को उसा balance sheet का closing date सबसे पहले दिखिएगा, हमना closing दिया है, यहाँ बाद 31st December, आपकी इसकी जगह 31st March भी हो सकता है, तो सबसे पहले आपको जो date of balance sheet है, वो check out कीजिए, date of balance sheet है, 31st December 2017, आपको जो होई है, discount find out कम है, उसके लिए आपको यह जो पहली बिल्स आपको दीख र नहीं है, right now, तो देखिए, पहली 6th March 2018 को दी गई है, तो आप date यहाँ पर check out कीजिए, कितने month आने वाले है, कितने days आने वाले है, तो December को हमारा ending होता है, तो advance में कितने month आने वाले है, तो यहाँ मार्च तक दिया हुआ है, आप समझ रहे होंगे, तो conference आगा January आएगा, January क पूरे 30, first day आने वाले, पूरे के पूरे, उसके बद के आएगा, FAB आएगा, तो FAB के कितने days होने वाले है, 28 days होगे, 29 नहीं होने वाले है, क्योंकि यह 2018 है, उसका मार्च के only कितने days है, 6 days, कितने days है, 6, तो only मार्च के 6 days ही count होने वाले है, तो total days count किर लिजी है, आप आप तो total days भी जाएगा, 31, 28, और 6, तो total जाएगे 65 days हो जाएगे, तो अपने को क्या करना है, कि जो भी यहां पर amount दिया गया है, bills का, और percent दिया है, 5% और days कितने होए, 65 days का, आपको discount find out करना है, तो जो amount दिया गयी थी, 6,57,000, इंटु में परसेंट कितना था, 5% और days कितने फ discount जो निकल के आएगा, 5,850 रुपीज आएगा, यहां पर एक bills नहीं थी, यहां पर अगें, second भी bills लिए गई है, जिसका date क्या लिखा है, due date क्या लिखा है, 14 March लिखा गया है, और amount दे 4,50 परसेंट है, 4.5, तो देखिए, यह date भी again, इसका collection करना को पढ़ेगा, आपको 14 March दिया गया है, तो देखिए, again, same calculation आपको करना रहेगा, तो देखिए, इसके March के लिए, again, December से आप calculate कीजिए, तो अपना January पूरा-पूरा आने आला है, 31st, 31 days आने वाले है, उसका फैब के, वहे 28 days आएगे, यहां मार्च के अंदर, कितने days आने वाले है, only 14 days आने वाले है, तो आप total again कर दीजिए, तो यहां पर आपको total days मिल जाएगे, इस bills के लिए, 73 days, यहां सौर कर दूसा यह, कि अलड़ी, 6 March तक किने days हो रहे है, 65 हो रहे थे, और यहां मार्च कहा हो गया, 14, तो यहां 6 से लिगा 14, तो कितने days इंक्रीज हो रहे, 8 days इंक्रीज हो रहे, उसमे 65 हो प्लस एड करो तो भी आपको 73 days मिल जाएगी, अब इसका discount निकालते है, तो यह amount यह 4,050, परसेंट दिया है, 4.5, तो 4,050 का बिल से, परसेंट है, 4.5, और days कितना आ रहे, 73, डियाट में 365, तो इसका जो discount आएगा, 4,050, सब से main calculation यही है, उसके पात बहुत easy है work, अब तो थर्ड की बात कर दें, तो थर्ड देख लीजिए, थर्ड की डेट की दियेंगे है, 26 March ही दियें गई है, 26 March, तो इसके लिए same calculation करना है हमको, तो सबसे पहले वही अपने December से count करेंगे, तो यहापा जनवरी के पूरी-पूरी 31 days आ जाएगे, फैब के 28 days आ जाएगे, वह तो यह मार्च के कितना है है, 26 days आएगे, तो तो तोल कर दीजिए, तो आपको यहापर days मिल जाएगे, 85 days मिल जाएगे, तो इसका निकाल देख डिसकाउंट, तो यहाँ अमान देगे है, 2,25, और पसेंट दिया है, 6% तो 2,62, 800, इन्टु में, पसेंट दिया था, 6% और days कितने हो जाएगे, यहाँ पर, इसके 85 days हो जाएगे, एडवांस के, डिवाट्मेंट 365 ही आएगा, तो इसका जो डिसकाउंट निकाल के आएगा, 3,672, अब यहाँ पर एक और बिल्स दी गई है, सवाल रहाँ लाँ जो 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 बिल्स है, उसकी डिव डिट किते दी गई है, 10 अप्रेल दी गई है, तो देखिए 10 अप्रेल तो कितने डिट होने वाला है, कैसे काल्गलूट करना, जहाँ से देखिएगा, डेट थी 10 अप्रेल, तो अगें, डिसम्बर अमारा हमें के, राइट, वहीं से डिट दिया, तो अप्रेल के 10 अने वाले, तो टोटल कर दीजी, तो आपको टोटल डिज कितने मिल गई है, इसके अंदर 100 डिज हो रहे है, तो और का ट्रिक अप्ला करते है, यह मार्ज का 26 तक 85 ते है, और यह अप्रेल का 10 दिया गया, तो 31 तक तो यह आप 5 दे हो है 7%, तो 3,94,200 इंटु में परसेंट है 7%, और देज कितना रहे है, इसके 100 डिज है, रहे हैं, 100 डिज है, तो इसका कैलिशन करने पर मिलेगा 7,560 रूपीज, यह हो गया डिसकाउंट, आपको क्या करना है, चारो डिसकाउंट को प्लस करना है, 1st, 2nd, 3rd and 4th, तो चारो को प् हो कि हमारा टोटल डिसकाउंट की अमाउंट, अब हमारा में काफ हो चुका है, अब हमें क्या करना है, जनरल एंट्री करना, लेकिन मैं चाहँ हो कि आप जनर एंट्री करना है, जिससे बहुत इसी हो जाएगा आपको जनरल एंट्री करना, तो अकाउंट बड़ा इसी होता काम को starting हमको दिया होगा rebate on bill discount कितना दिया गया है 25,200 यहाँ पर आपको entry कर देना है उसके बाद आपको किसकी entry करना है जो हमको discount receive हुआ पूरे year में end में 17 दिसे लेगे 18 दग पूरे year में जो हमको discount receive हुआ है वो भी sums में दिया होगा आप देखो interest on discount receive उसकी भी amount दी है 1,35,000 वो यहाँ पर लिख लेंगे उसके बाद क्या करना है यह rebate discount जो हमने find out किया advance वाला वो यहाँ पर लिखना है यहाँ जो हमने calculation करके find out किया था आप देख सकते हो हमारा total आया था 21,132 जो हमारा आया था यह amount जो हमने calculation करके निकाला 21,132 यह amount अमने आप फिलग की हुए अब क्या करना से difference निकाला है जो कहाँ चला जाएगा profit and loss हमें तो हमें total कर देना है तो 1,60,200 1,60,200 अब भी इसका difference आएगा वो profit loss में transfer कर देंगे 1,39,068 यह हो गया profit loss का transfer अब लास्ट कम general entry करना तो बहुत इसी है तो general 1,2 and sorry 1,2 and 3 यह तीन entry ही करना हमको receive का नहीं करना जो interest receive हुआ है उसके entry नहीं करना first opening का जो advance का और difference का इन तीन होगी general entry करना तो first इसकी entry करेंगे तो interest and discount account क्या होगा credit होगा औरITE तो यह account क्या हो जाएका debit हो जाएका first entry में रिपेट or bills discountaid on debit to interest yeah discount account समझेरोंगे तोसकी amount आजाएगी 25,200 तो यह first entry होगी second entry आपको यह advance की करने तो इसकी लिए interest and defendant क्या हो जाएगा debit हो ao समझेरोंगे आप interest and discount on debit to rebate or bills discard यह होगा second entry और उसकी तो हमने find out की थी वो 21,132, 21,130 तो लास और फाइनल जो profit loss का difference जगाला उसकी general entry करना है तो उसके लिए में say interest and discount on debit बनेगा और profit loss का बन जाएगा credit बन जाएगा आप देख लेगा यह होगी complete jungle entry और समस में general entry मालगा कभी कभी account भी create करने को बोला जाता है तो मैं सारा का सारा काम आपको बता दिया एक calibration कैसे discount का और यह हमारा account किसे create a journal entry यह होगा 7 mark का समस यहाँ पर complete I hope आपको संब्या होगा कोई query राएगे मुझे comment box में जरूर बताएगे कोंसार्ट वीडियो चाहते हो भी लिखिएगा और वीडियो को सेल करना ना भूलेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में thank you